इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Isonorm 30 SR Tablet का इस्तेमाल दिल से जुड़े सीने के दर्द, एंजाइना को रोकने के लिए किया जाता है। यह रक्त वाहिकाओं को आराम और चौड़ा करके काम करता है ताकि रक्त हृदय में अधिक आसानी से प्रवाहित हो सके। यह दवा पहले से शुरू हो चुके एंजाइना अटैक का इलाज नहीं करेगी। Isonorm 30 SR Tablet को खाली पेट लेना चाहिए। आपका डॉक्टर खुराक तय करेगा और आपको उन्हें कितनी बार लेना चाहिए। यह समय समय पर बदल सकता है। यह इस बात पर निर्भर करता है कि वे कितनी अच्छी तरह काम कर रहे हैं। आपको इस दवा को वैसे ही लेना चाहिए जैसा कि यह निर्धारित किया गया है और इसे लेते रहें, भले ही आप ठीक महसूस करें। यह दवा भविष्य में सीने में दर्द को रोकने में मदद करती है। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके सीने में दर्द का खतरा बढ़ जाएगा, खासकर यदि आप उन्हें अचानक लेना बंद कर दें। जीवनशैली में बदलाव जैसे आहार, व्यायाम और धूम्रपान न करना इस दवा को बेहतर ढंग से काम करने में मदद कर सकता है। आप समय के साथ इस दवा के प्रति सहनशीलता विकसित कर सकते हैं, जिसका अर्थ है कि वही खुराक कम प्रभावी हो जाती है। ऐसा होने से रोकने के लिए आपको वास्तव में विशिष्ट खुराक कार्यक्रम का पालन करना होगा। सबसे आम Side Effects में सिरदर्द, चक्कर आना, आपकी हृदय गति में बदलाव और निस्तब्धता, गर्मी, लालिमा या एक तनावपूर्ण भावना शामिल हैं। यदि ये लक्षण आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। दर्द निवारक लेने, बहुत सारे तरल पदार्थ पीने और शराब से परहेज करने से कुछ को कम किया जा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको निम्न रक्तचाप, आंख में बढ़ा हुआ दबाव, ग्लूकोमा, गुर्दे की बीमारी या दिल की विफलता है। अपने चिकित्सक को यह भी बताएं कि क्या आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं और कुछ इसके साथ लेना खतरनाक हो सकता है। इस दवा से आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की कोई दवा नहीं लेनी चाहिए। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से पूछें कि क्या यह दवा उपयुक्त है। इस दवा से उपचार के दौरान आपका डॉक्टर नियमित रूप से आपके रक्तचाप और हृदय गति की निगरानी कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।